हेलो बच्चों, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज हम बात करने वाले हैं Super Antigen के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, Antigen के बारे में तो हम लोग जानते ही हैं कि Antigen एक ऐसा फॉरेन मॉलिक्यूल होता है जिसकी वजह से जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है वो एक्टिवेट हो जाता है। ठीक है, तो Antigen के बारे में हम लोग डिटेल में एक लेक्चर ऑलरेडी पढ़ चुके हैं जिसमें कि हमने Antigen के डिफरेंट टाइप्स भी पढ़े थे और वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग लेक्चर था। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखा है तो उसको जाकर ज़रूर देखें। आज हम लोग बात करने वाले हैं Super Antigen के बारे में। तो भाई ये Super Antigen क्या होता है? जैसे कि हमें इसके नाम से पता चल रहा है कि Antigen से भी जो दो कदम आगे है वो हमारा Super Antigen है। बेसिकली Super Antigen जो होते हैं वो प्रोटीन होते हैं जो कि या तो बैक्टीरिया के द्वारा सिक्रेटेड होते हैं या वायरस के द्वारा, यानी बैक्टीरिया से सिक्रेटेड प्रोटीन या फिर वायरस से सिक्रेटेड प्रोटीन ये होते हैं। इनका मॉलिक्यूलर वेट 23 से लेकर 28 किलो डाल्टन तक हो सकता है। और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि इसको बहुत ही ज़्यादा हम कह सकते हैं एक ऐसा Antigen बनाते हैं जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत ही ज़्यादा हाइपर एक्टिवेट कर देता है। जैसे कि ये प्रोटीएज रेजिस्टेंट होता है, प्रोटीएज एंजाइम इसको किल नहीं कर सकता, यानी तोड़ नहीं सकता है, ब्रेक नहीं कर सकता है। हीट रेजिस्टेंट होता है, हीट से भी इसका कुछ नहीं बिगड़ सकता। और ये अनप्रोसेस होता है, एमएचसी जो है वो इसको रिप्रेजेंट भी नहीं कर सकता है, एमएचसी से भी ये प्रेजेंट नहीं होता है। ठीक है, अब जो हमारे ये Super Antigen होता है ये एमएचसी से क्यों प्रेजेंट नहीं हो पाता है? बेसिकली होता क्या है कि ये जो क्लासिकल डोमेन होती है एमएचसी की, उससे कभी बाइंड करता ही नहीं। जो Antigen प्रेजेंटिंग सेल्स होते हैं उन पर एमएचसी सेकंड होता है, तो एमएचसी सेकंड की जो क्लासिकल डोमेन है जहाँ से Antigen बाइंड करते हैं वहाँ से ये बाइंड करता ही नहीं है। ये नॉन पॉलीमॉर्फिक डोमेन से बाइंड करता है, यानी कि ये कहाँ से बाइंड करता है? ये बाइंड करता है अल्फा टू डोमेन से। ठीक है, तो ये बाइंड करता है हमारे अल्फा टू डोमेन से, जो अल्फा टू पॉलीपेप्टाइड चेन है उससे बाइंड करता है एमएचसी सेकंड के। ठीक है, और दूसरी चीज़ क्या है कि जो हमारे टी सेल्स होते हैं उनके ऊपर जो टी सेल रिसेप्टर होते हैं उनसे भी ये Super Antigen बाइंड करता है। तो एमएचसी सेकंड के अल्फा टू से बाइंड करता है और टी सेल रिसेप्टर में ये वेरिएबल बीटा से बाइंड करता है। तो टी सेल रिसेप्टर का जो वेरिएबल बीटा डोमेन है वहाँ पे ये बाइंड करेगा और वहाँ पर भी मोस्टली ये सी डी आर टू की हेल्प से बाइंड करता है। वैसे तो कभी-कभी सी डी आर वन और सी डी आर फोर की हेल्प से भी ये बाइंड कर जाता है, पर मोस्टली सी डी आर टू की हेल्प से ये बाइंड करता है ऑन टी सेल रिसेप्टर। पर कभी भी ये सी डी आर थ्री की हेल्प से नहीं बाइंड करता है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, सारी चीज़ें वो कर रहा है जो कि एक नॉर्मल Antigen नहीं करता है। तो नॉर्मल Antigen C D R three के थ्रू अपना ट्रांसडक्शन करता है, पर यहाँ पर ये Super Antigen है इसलिए ये टू के थ्रू ज़्यादा करता है या फिर वन और फोर के थ्रू, थ्री इसमें इन्वॉल्व नहीं होता है। कोई भी सी डी आर स्पेसिफिसिटी इसमें नहीं होती है।
और जैसे ही Super Antigen बाइंड करता है हमारे एमएचसी के नॉन पॉलीमॉर्फिक से और हमारे टी सेल रिसेप्टर से, तो जो टी सेल होते हैं उनका नॉन स्पेसिफिक एक्टिवेशन हो जाता है। हमारी बॉडी में जितने भी टी सेल है उनमें से बहुत सारे टी सेल्स का नॉन स्पेसिफिक एक्टिवेशन हो जाता है। ठीक है, तो जितने हमारी बॉडी में हैं उसमें से 10% से ज़्यादा टी सेल्स जो हैं एक्टिवेट हो जाते हैं, जिस वजह से बहुत ज़्यादा अमाउंट में साइटोकाइन प्रोडक्शन होने लगता है। और साइटोकाइन प्रोडक्शन भी किन का ज़्यादा होता है, जो कि प्रो इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइन्स होते हैं, जैसे कि T N F alpha, I N F gamma, इनका बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगता है। ज़्यादा प्रोडक्शन होने की वजह से बॉडी में टॉक्सिसिटी आ जाती है और इस टाइप की टॉक्सिसिटी को हम लोग टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम कहते हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल अगर हम देखना चाहें कि Super Antigen कहाँ से आता है, तो एक एग्जाम्पल है हमारे पास स्टेफाइलोकोकस ऑरियस। जो स्टेफाइलोकोकस ऑरियस बैक्टीरिया होता है वो Super Antigen सिक्रीट करता है, जिसकी वजह से हाई फीवर हो जाता है, वॉमिटिंग आती है, डायरिया हो जाता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है बॉडी में और कई बार डेथ भी हो जाती है। तो ये इतना ज़्यादा खतरनाक होता है Super Antigen. अब ये जो हमारा Super Antigen होता है ये non specific T cell activation कराता है, कई बार ये बी सेल को भी एक्टिवेट करवा देता है। ठीक है, तो ये हमारी बात हुई Super Antigen की। अब यहाँ पर इस इमेज में आप देख सकते हो कि किस तरीके से Super Antigen बाइंड करता है और क्या चीज़ें होती हैं। यहाँ पर ऊपर की साइड आप देख रहे हैं Antigen प्रेजेंटिंग सेल, यहाँ पर Antigen प्रेजेंटिंग सेल के ऊपर जो एमएचसी सेकंड है उसकी जो अल्फा टू डोमेन है उससे ये Super Antigen बाइंड करेगा। ये जो आप देख रहे हैं ये हमारा क्या है, Super Antigen है, ये आप देख पा रहे हैं। और ये जो Super Antigen है ये एमएचसी सेकंड के अल्फा टू से बाइंड कर रहा है और जो टी सेल रिसेप्टर है उसके ये वेरिएबल बीटा से बाइंड कर रहा है through C D R two, mostly C D R two, कभी-कभी सी डी आर फोर और one, but never C D R three. ठीक है, उसके बाद जैसे ही बाइंड करेगा तो सिग्नल ट्रांसडक्शन होगा, सिग्नल ट्रांसडक्शन होगा तो साइटोकाइन रिलीज होंगे टी सेल से बहुत ज़्यादा अमाउंट में, जिस वजह से टॉक्सिसिटी हो जाएगी। और इस टॉक्सिसिटी को हम क्या बोलते हैं, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम। ठीक है, तो बच्चों इस तरीके से ये हमारी बात होती है Super Antigen की। Super Antigen एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है अगर हम बात करें csir के पॉइंट ऑफ व्यू से और किसी भी competotive exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मैं उम्मीद करूंगी कि ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।